अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम इमरान है और आज एक न्यू वीडियो के साथ हाजिर हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, हम जब भी YouTube में कुछ सर्च करते हैं तो जो वीडियो हम देख रहे होते हैं उसी से रिलेटेड YouTube हमें कुछ वीडियोस जो हैं वो शो करवाता रहता है, जो कि रिकमेंडेड होती हैं। अब यहाँ पे मसला ये है कि जो कुछ आप देख चुके होते हैं वो जैसे YouTube को आप दोबारा ओपन करते हैं तो उसी से रिलेटेड जितनी चीजें हैं दोबारा YouTube की स्क्रीन पे शो होती रहती हैं। दोस्तों, अगर आपके साथ भी इसी किस्म की प्रॉब्लम है और आप चाहते हैं कि जो कुछ आप देखें, जो कुछ आप YouTube पे सर्च करें, वो जैसे आप YouTube को बंद करें वो सारा कुछ वहां से मतलब दोबारा वो शो ना हो और कोई भी ना चेक कर सके कि आपने क्या क्या सर्च किया है। दोस्तों, फाइनली YouTube ने वो अपडेट कर दी है। आप जैसे YouTube की सेटिंग्स में जाएंगे तो वहां पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा turn on incognito. तो जैसे आप उस ऑप्शन को ऑन कर देंगे, आप जो कुछ देखेंगे, जो कुछ सर्च करेंगे, जैसे आप उसको ऑफ करेंगे और दोबारा ऑन करेंगे वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा और आपकी जो भी हिस्ट्री होगी, जो कुछ आपने देखा होगा वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। तो ये ऑप्शन ऑन करने के लिए आपने सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपने यहाँ पे सर्च कर लेना है यूट्यूब। ओके, YouTube सर्च करने के बाद आपने सबसे पहले इसको अपडेट कर लेना है, क्योंकि ये अपडेट अभी अभी आई है, इसलिए आपके पास जो YouTube की सेटिंग्स में वो ऑप्शन नहीं होगा, तो आप यहाँ से अपडेट कर लें। चलिए मैं अपडेट करता हूँ। ओके, तो YouTube यहाँ पे अपडेट हो चुका है। चलिए हम यहाँ से ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे राइट साइड ऊपर जहाँ पे प्रोफाइल होती है उसके ऊपर क्लिक करें। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा turn on incognito, तो आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ओके, उसके बाद यहाँ पे गॉट it पे क्लिक कर दें। ओके, तो उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं राइट साइड ऊपर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है जो कि इनकॉग्निटो का ऑप्शन है। और यहाँ पे अगर आप बिल्कुल नीचे देखें स्क्रीन के तो यहाँ पे लिखा हुआ है you are incognito. अब आप जब भी इनकॉग्निटो ऑप्शन का इस्तेमाल करेंगे और इसको ऑन करके जो कुछ भी यूट्यूब पे देखेंगे, जो कुछ भी सर्च करेंगे, जैसे आप यूट्यूब को बंद करेंगे और एक इनकॉग्निटो को भी ऑफ कर देंगे तो आपकी हिस्ट्री बिल्कुल खत्म हो जाएगी। आपका मोबाइल वहीं से स्टार्ट होगा जो कुछ आपने पहले देखा होगा। जो कुछ भी आप इस ऑप्शन को ऑन करने के बाद देखेंगे आपकी हिस्ट्री मोबाइल फोन में नहीं रहेगी, वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी। लेकिन काफी अरसा से YouTube की इस अपडेट का इंतजार किया जा रहा था कि YouTube पे भी कोई ऐसा ऑप्शन होना चाहिए कि हमारी प्राइवेसी से रिलेटेड जो कुछ हम देखते हैं वो कोई और ना देखे। जाहिर सी बात है आपका मोबाइल फोन हो सकता है कोई और भी इस्तेमाल करता हो, तो वो जैसे ही ओपन करेगा जो कुछ आपने देखा होगा उससे रिलेटेड वीडियोस जो भी होंगे वो भी देख लेगा। तो ये एक बहुत ही कमाल की फीचर है। अगर आप इसको ऑफ करना चाहें तो आप दोबारा इस आइकन पे क्लिक करें। आइकन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे ऊपर एक आपको ऑप्शन मिल जाएगा टर्न ऑफ इनकॉग्निटो, तो आपने इसको यहाँ से ऑफ कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ से ऑफ हो जाएगा। तो अगर आपने इसको दोबारा ऑन करना हो तो जैसे मैंने पहले बताया आप दोबारा वहां पे सेटिंग्स में जाके इसको ऑन यहाँ से कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये थी YouTube की बहुत ही कमाल की अपडेट जो कि मुझे लगा आप लोगों के साथ भी शेयर करनी चाहिए क्योंकि ये प्राइवेसी से रिलेटेड है। तो दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आपको आज की इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प हुई है तो आप इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं किसी न्यू वीडियो के साथ। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज।